ये है कि नरेंद्र मोदी टिक पाएँगे कि नहीं उत्तर प्रदेश में? यह सामने आने वाला समय निर्णय बता देगा कि नरेंद्र मोदी उत्तर प्रदेश में टिकेंगे कि नहीं टिकेंगे। गारंटी है, अगर बनारस से माननीय नीतीश जी अपना नामांकन का नाम ले लेंगे तो नरेंद्र मोदी जी, माननीय प्रधानमंत्री जी हमारे अपने लिए दूसरा सीट खोजना चालू कर देंगे।
तो हमारे साथ उत्तर प्रदेश के तो हमारे साथ उत्तर प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष हैं। एक अन्य मार्ग पहुँचे थे मुख्यमंत्री से मुलाकात करने, क्या कुछ बातें हुई, क्या कुछ प्रस्ताव लेकर आप आए थे?
हम लोग उत्तर प्रदेश के लिए आमंत्रण देने के लिए आए थे माननीय मुख्यमंत्री जी को। उत्तर प्रदेश का दौरा करने के लिए, उत्तर प्रदेश से चुनाव लड़ने के लिए, उत्तर प्रदेश में उनको आमंत्रित करने आए थे कि आप उत्तर प्रदेश में आएँ, आपका उत्तर प्रदेश स्वागत के लिए इंतज़ार कर रहा है।
लेकिन सवाल ये है कि आप उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ने की बात कर रहे हैं, वहाँ तो नरेंद्र मोदी चुनाव लड़ते हैं, योगी आदित्यनाथ का वहाँ पर बुलडोजर का जो है चर्चा है, तो नीतीश कुमार कहाँ टिकेंगे?
योगी आदित्यनाथ का बुलडोजर जो है, आपने बड़ा सही बात क्वेश्चन पूछा, क्या वह पिछड़ों पे ही चलता है, अनुसूचित पे ही चलता है? क्यों नहीं वो जिनका नाम दिया गया है, जो रजिस्टर्ड वहाँ पे माफिया हैं, वो क्यों खुलेआम घूम रहे हैं? उनके ऊपर क्यों नहीं बुलडोजर चलता? वो बुलडोजर कब चलेगा? हम लोग भी इंतजार कर रहे हैं कि बुलडोजर कब चलेगा। वहीं बुलडोजर तो उनको ले लेगा, वहीं बुलडोजर से भारतीय जनता पार्टी की कब्र खुदेगी और भारतीय जनता पार्टी 2024 में वहीं पे समाहित हो जाएगी।
नहीं तो नरेंद्र मोदी भी तो एक फैक्टर है ना उत्तर प्रदेश में, बनारस से चुनाव लड़ते हैं और अच्छे खासे वोट से चुनाव जीतते आए हैं नरेंद्र मोदी, कहाँ नीतीश कुमार टिकेंगे? आप लोग आए तो हैं यहाँ।
सन एक समय ऐसा भी था कि कांग्रेस सारी की सारी सीटें जीती थी। इंदिरा गांधी जी का एक जलवा था, उस समय माननीय इंदिरा जी भी चुनाव हारी थे, आप लोगों को शायद मालूम होगा। तो नरेंद्र मोदी जी कोई पृथ्वी के भगवान नहीं है, माननीय प्रधानमंत्री जो हमारे हैं वो कोई पृथ्वी के भगवान नहीं है, वो भी इंसान है।
तो नीतीश कुमार टिक पाएँगे, सवाल ये है। हारना जीतना तो अलग है, लेकिन नीतीश कुमार को आप लोग कह रहे हैं तो ये टिक पाएँगे?
आपको क्या लगता है कि नीतीश को नीतीश कुमार कोई कमज़ोर कड़ी हैं क्या?
आप आप
नीतीश कुमार उनका जनाधार है, उनकी फैन फॉलोइंग है, लोग उत्तर प्रदेश के लोग उनका इंतज़ार कर रहे हैं और उत्तर प्रदेश में लोग आज आमंत्रण करने के लिए आए हैं और बड़ी संख्या में लोग आमंत्रित करने आए हुए हैं और पूरी तैयारी है, वहाँ बूथ से लेके सेक्टर से लेके और ज़िले स्तर की सारी कमेटियाँ तैयार हैं और आप कह रहे हैं कहाँ टिक पाएँगे।
तो नरेंद्र नरेंद्र Modi को टक्कर देंगे, नरेंद्र Modi को टक्कर देने की बात है ना।
अब ये सोच सोचना ये है कि नरेंद्र Modi टिक पाएँगे कि नहीं उत्तर प्रदेश में, यह सामने आने वाला समय निर्णय बता देगा कि नरेंद्र Modi उत्तर प्रदेश में टिकेंगे कि नहीं टिकेंगे।
नीतीश कुमार के लिए कौन सी सीट सुरक्षित है, क्योंकि बनारस से तो लड़ते हैं नरेंद्र Modi.
बनारस सीट से भी अगर लड़ लेंगे नीतीश जी तो नरेंद्र Modi हो सकता है चुनाव न लड़ें। नरेंद्र Modi को इस बात की भनक है। मीडिया की खबर से से हट के देखिए ना, आप उत्तर प्रदेश में ज़मीन स्तर पे देखिए कि नरेंद्र Modi की कौन सी फ़ैन फॉलोइंग है।
नरेंद्र Modi सीट छोड़ देंगे, नहीं लड़ेंगे नीतीश से।
हंड्रेड परसेंट गारंटी है, अगर बनारस से माननीय नीतीश जी अपना नामांकन का नाम ले लेंगे तो नरेंद्र Modi जी, माननीय प्रधानमंत्री जी हमारे अपने लिए दूसरा सीट खोजना चालू कर देंगे। इसकी हंड्रेड परसेंट की गारंटी दे के जा रहा हूँ।
चलिए बिल्कुल, तो हमारे साथ उत्तर प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष थे और इन्होंने बड़ा दावा कर दिया है, नरेंद्र Modi जो है नामांकन तक नहीं करवाएंगे जब नीतीश कुमार Varanasi में नामांकन करवा लेंगे। अब तो ये बड़ी बात, उन्होंने बड़ा दावा किया है। अब देखना है कि वाकई में होगा क्या, नीतीश कुमार चुनाव लड़ेंगे या नहीं, ये तो भविष्य के गर्भ में है। लेकिन और भी अपडेट्स के लिए आप बने News4Nation के साथ। नमस्कार।